तामिलाडू के तूतिकोरिन मामले में वेदांता स्टरलाइट को जटका सुप्रीम कोट ने प्लांट को दोबारा खोलने की इजाज़त देने वाला एंजीटी का आदेश निरस्त किया अलीगर मुस्लिम युनिवरसिटी के 14 चात्रों पर लगे देश दरहों के आरोप सावित नहीं हुए अलीगर पुलीस मुकदमा वापस लेगी पूर फ्रिकेटर और बीजेपी सांसद कीरती आजाद कॉंग्रस में शामिल राहूल गांधी की मौजूदगी में कॉंग्रस की सदस्यता ली जम्मु कश्मीर के पुल्वामा में पिंगलान में आतंकवादियों के साथ मुटभेड में मेजर समेथ सेना के चार जवान शहीद एक घायल जैश कमांडर कमरान समेथ दो आतंकवादियों की मौत पुल्वामा हमले के बाद जम्मु कश्मीर प्रशासन का बड़ा फैसला मीरवाईज उमर फारुक समेथ चार अलगाववादी नेताओं की सुरक्षा वापस ली पुल्वामा में हुए आतंकी हमले के विरोध में आज देश भर में व्यापारियों ने बंद बुलाया तनाफ के चलते जम्मु में लगातार चौथे दिन भी कफ्यू जारी पंजाब क्रिकेट असोसियेशन के बाद राजिस्थान क्रिकेट असोसियेशन ने भी स्टेडियम से पाकिस्तानी क्रिकेटरों की तस्वीरें हटाई पूर्प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग का प्रधानमंत्री मोधी और केंद्र सरकार पर हमला कहा जॉबलिस ग्रोथ, ग्रामीन कर्ज और अव्यवस्था से युवाओं में असंतोश पुडुचेरिक युपराजेपाल की रनबेदी के खिलाफ मुख्यमंत्री वी नारायन सामी के धरने का आज छटा दिन, 20 फरवरी से जेल भरू अंदोलन की चेताव लीदी और वर्ल कप के बाद वन डे क्रिकेट को अलविदा कहेंगे वेस्ट इंडीस के धमाके दारूपनर क्रिस गेल